हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ हूँ स्टैंडर्ड सिक्स का practice set 35। Question first, at the rate of 10 PCPA what will be the interest for one year on rupees six thousand. Six thousand rupees पे टेन पीसीपीए रेट लगाया है, सो टेन पीसीपीए से सिक्स थाउजेंड पे कितना इंटरेस्ट मिलेगा वन ईयर में, ये हमें निकालना है। ओके, अभी देखो यहाँ पे let us suppose that interest on rupees six thousand is x. हम ये कंसिडर कर लेते हैं कि उनको सिक्स थाउजेंड कोई भी है उसको सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पे क्या मिलेगा, एक्स इतना इंटरेस्ट मिलेगा, ये हम कंसिडर कर लेते हैं। देखो अभी ten P C P A means what, her hundred rupees पर टेन रुपीज़ इंटरेस्ट मिलना, उसको बोलते हैं ten P C P A. Okay, so hundred rupees पे टेन रुपीज़ इंटरेस्ट मिलता है, सो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पे एक्स इतना इंटरेस्ट मिलेगा, ये हमने कंसिडर किया है, वो लिखा है यहाँ पे। ओके, अभी इस एक्स की वैल्यू निकालनी है, सो एक्स के साथ जो नंबर है वो कट होना चाहिए। वो कैसा कट होगा, जब हम बोथ साइड में क्या करेंगे, सिक्स थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। सो इस, इस स्टेप्स में हमने क्या किया है, बोथ साइड को हमने क्या किया, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। देखो ओके, अभी ये थाउजेंड ये थाउजेंड कट हो गए, अभी यहाँ पे सिर्फ एक्स है, सो एक्स की वैल्यू हम आगे वाली वैल्यू आ जाएगी हमारी। अभी यहाँ पे देखो न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के सेम सेम जीरो भी कट हो जाते हैं, ये दोनों जीरो, ये दोनों, ये न्यूमरेटर के दो, डिनोमिनेटर के दो जीरो कट हो गए। अभी यहाँ पे क्या है, x equal to ten upon ten into sixty, so ten into sixty क्या हो गए, सिक्स हंड्रेड हो गए। सो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, six hundred rupees. So interest for one year will be six hundred rupees. Okay, second number, Mahesh deposited rupees eight thousand six hundred fifty in a bank at the rate of 6 PCPA. How much money will be get at the end of the year in all? At the end of year उसको सभी कितने रुपीस मिलेंगे? सो, उसने महेश ने भी डिपॉजिट कितने किए, एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, वो तो मिलेंगे ही, और इंटरेस्ट कितना मिलेगा ये भी हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है। तो देखो let us suppose that interest on rupees eight thousand six hundred fifty is x x. हम क्या कंसिडर कर लेते हैं, eight thousand six hundred fifty rupees पर उसको एक्स इतना प-, क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, ये हम कंसिडर किया। अभी यहाँ पे लिख लेते हैं, हर एक हंड्रेड रुपीज़ पे अगर सिक्स रुपीज़ इंटरेस्ट मिल रहा है, six P C means P C P A means और हर हंड्रेड रुपीज़ पे सिक्स रुपीज़ क्या मिलना, इंटरेस्ट मिलना, तो eight thousand six hundred fifty rupees पे एक से इतना इंटरेस्ट मिलेगा, हमने कंसिडर किया है, वो यहाँ पे लिख लिया। ओके, अभी, अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है, सो एक्स के साथ जो नंबर है उसी नंबर से हम क्या करेंगे, बोथ साइड में मल्टीप्लाई करेंगे। So multiply eight thousand six hundred fifty on both side. So इस साइड एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी से मल्टीप्लाई किया, इस साइड को भी क्या किया, एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी से मल्टीप्लाई किया। ये न्यूमरेटर का डिनोमिनेटर का सेम जीरो कट हो गया, न्यूमरेटर का डिनोमिनेटर का सेम जीरो भी कट हो गया। अभी क्या है यहाँ पे x equal to six upon ten into eight hundred sixty five, ये यहाँ पे लिख लिया।
अभी ये दोनों नंबर जो है फाइव के मल्टीपल है, टेन भी है और इसके यूनिट प्लेस पे फाइव, सो ये दोनों क्या हो गए, फाइव के मल्टीपल हो गए, यानी कि हम दोनों नंबर को फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, एट में से फाइव सब्सट्रैक्ट हो गए, थ्री रह गए, three and six thirty six हो गए। अभी टू के सेवन ज़ा थर्टी फाइव, ओके, सो यहाँ पे सेवन आ गया और वन रह गया, one and fifty, fifty, one and five fifteen हो गए, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टेन का टेबल नहीं है, यहाँ पे फाइव के टेबल यानी कि फाइव से ही डिवाइड किया है, सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सो यहाँ पे वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री आ गया है। सो यहाँ पे क्या है अभी six into one hundred seventy three divided by two, वो यहाँ पे लिख लिया। ओके, एक्स इक्वल टू, अभी ये दोनों भी क्या है, टू के मल्टीपल है, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा टू, थ्री ज़ा सिक्स, सो यहाँ पे three into one hundred seventy three आ गया, उसके मल्टीप्लिकेशन का आंसर आ गया five hundred nineteen. So five hundred nineteen ये क्या है, एक्स की वैल्यू पर वो इंटरेस्ट है ना। ओके, अभी देखो टोटल मनी कितना मिलेगा महेश को, उसने वन ईयर के लिए डिपॉजिट किए हैं, at the end of year उसको वो मनी मिलेंगे, कितने मिलेंगे, प्रिंसिपल भी मिलेगी, इंटरेस्ट भी मिलेगा। कितना इंटरेस्ट मिलेगा, फाइव हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़, और प्रिंसिपल यानी कि जितने डिपॉजिट किए वो तो रुपीज़ मिलेंगे, उसको हम प्रिंसिपल बोलते हैं। Okay, so eight thousand six hundred fifty rupees ये डिपॉजिट किए तो वो भी मिलेंगे और इंटरेस्ट उस पर मिलेगा five hundred nineteen. So total कितने रुपीज़ मिलेंगे, nine thousand one hundred sixty nine rupees. So Mahesh will get rupees nine thousand one hundred sixty nine at the end of the year. Okay, got it. Three number, Ahmed Chacha borrow rupees 25,000 at 12 PCPA for a year. What amount will be have to return to the bank at the end of the year? Ahmed Chacha को at the end of year कितने अमाउंट रिटर्न करनी होगी? ओके, सो उनको इंटरेस्ट भी रिटर्न करना होगा और जो रुपीज़ लिए हैं वो भी रिटर्न करने होंगे। सो हम पहले इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। इस 25,000 पे उनको कितना interest one at the end of year उनको भरना होगा, ये हम निकाल लेते हैं। Let us suppose that interest on rupees 25,000 is x. हमने कंसिडर किया कि उनको एक्स इतना इंटरेस्ट भरना पड़ेगा। ओके, देखो अभी हर हंड्रेड रुपीज़ पे ट्वेल्व रुपीज़ भरने पड़ेंगे, इसका मतलब क्या है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे एक्स इतने रुपीज़ इंटरेस्ट भरना पड़ेगा। ओके, इस रुपीज़ पे एक्स इतना इंटरेस्ट भरना पड़ेगा। अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है, सो एक्स के साथ जो नंबर है उसी नंबर से हम क्या करेंगे, बोथ साइड में मल्टीप्लाई करेंगे। इस साइड को भी ट्वेंटी फाइव से मल्टी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, इस साइड को भी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया। अभी twenty five thousand twenty five thousand cut हो गया। अभी x equal to twelve upon hundred into twenty five thousand. Okay, अभी एक्स इक्वल टू यहाँ पे देखो ये न्यूमरेटर के नंबर और डिनोमिनेटर के नंबर, न्यूमरेटर के डिनोमिनेटर के सेम जीरो कट हो जाएंगे। ये टू जीरो, ये टू जीरो कट हो गई। यहाँ पे टू था इसलिए ऊपर के भी टू ही जीरो कट किए। अभी x equal to twelve upon twelve into two hundred fifty, so twelve into two hundred fifty का मल्टीप्लिकेशन किया तो x equal to three thousand rupees ये इंटरेस्ट आ जाएगा। ये क्या है? इंटरेस्ट। ओके, टोटल अमाउंट यानी कि मनी कितने रिटर्न करने पड़ेंगे अहमद चाचा को? प्रिंसिपल अमाउंट तो रिटर्न करनी पड़ेगी, उसके साथ साथ इंटरेस्ट भी रिटर्न करना पड़ेगा। कितना इंटरेस्ट जो हमने यहाँ पे निकाला है वो इंटरेस्ट। अभी 25,000 प्लस 3,000 रिटर्न इंटरेस्ट रिटर्न करना पड़ेगा। तो 25 एंड 3,000 कितने हो गए? 28,000 रुपीज़। सो अहमद चाचा will return rupees 28,000 to the bank at the end of year. Got it? 4 number, Kishan Rao wanted to make a pond in his field. He borrow rupees 35,250 from a bank at the at an interest rate of 6 PCPA. How much interest will he have to pay to the bank at the end of year? At the end of year उनको कितना इंटरेस्ट रिटर्न करना पड़ेगा? यहाँ पे सिर्फ हमें इंटरेस्ट पूछा है, सो हम इंटरेस्ट ही निकाल लेंगे। Okay, so let us suppose that interest on rupees 35,250 is X. हम ये कंसिडर करते हैं कि उनको 35,250 रुपीज़ पर एक्स इतना इंटरेस्ट भरना होगा। ओके, अभी देखो हर 100 रुपीज़ पे उनको 6% PCPA यानी कि 6 रुपीज़ इंटरेस्ट भरना पड़ रहा है। सो 35,250 रुपीज़ पे कितना इंटरेस्ट भरना पड़ेगा? सो एक्स हमने यहाँ पे कंसिडर किया, इसलिए यहाँ पे एक्स लिखा। ओके, 35,250 रुपीज़ पे एक्स इतना इंटरेस्ट भरना है उनको। सो ये नंबर हमें निकालना है। सो हम क्या करेंगे, बोथ साइड में क्या करेंगे, 35,250 से मल्टीप्लाई करेंगे। देखो इस साइड को भी 35,250 से मल्टीप्लाई किया, इस साइड को भी क्या किया, 35,250 से मल्टीप्लाई किया। अब ये दोनों सेम सेम नंबर कट हो गए, न्यूमरेटर का जीरो डिनोमिनेटर का same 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 number of zero रहते हैं तो वो कट हो जाते हैं। सो ये कट हो गए। अभी क्या है यहाँ पे x equal to six upon ten into three thousand five hundred twenty five. Okay, इतना ही नंबर रिमेनिंग है, जो रिमेनिंग है वो यहाँ पे लिख लिए। अभी देखो ये नंबर 5 का मल्टीपल है, ये भी 5 का मल्टीपल है। सो फाइव टू ज़ा टेन, सो फाइव के टेबल में 35 है क्या? यस, 5 के टेबल में 7 नंबर पे 35 है, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। और ये 25 भी है, पर डायरेक्टली हम ये 25 को डिवाइड डायरेक्ट 0 से डिवाइड करना होगा। तो 0 से डिवाइड करने के बाद फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सो कितना आ गया यहाँ पे, यहाँ पे 2 और यहाँ पे सेवन जीरो यानी कि सेवन हंड्रेड फाइव रुपीज़ आ गए। अभी यहाँ पे क्या है, 62705, 62705 यहाँ पे ऐसे लिख लिया। अभी ये दोनों भी क्या है, 2 के मल्टीपल है, हम दोनों को 2 से डिवाइड कर सकते हैं। टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। सो यहाँ पे three into seven zero five इसका मल्टीप्लिकेशन किया तो two thousand one hundred fifteen rupees ये क्या आया है, इंटरेस्ट आया है। So Kishan Rao will have to pay rupees two thousand one hundred fifteen at the end of year. Okay, got it? If you like my video, subscribe my channel and share to your friends. Okay, we will meet in next episode. Bye.